दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग John Milton की paradise lost का एनालिसिस करेंगे, जिसमें बुक फर्स्ट भी आएगी, कुछ इंपॉर्टेंट कोट्स भी आएगी और क्या बैकग्राउंड है इसको लिखने का, वो भी इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। बड़ी कमाल की वीडियो होने वाली है, चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूँ इस वीडियो के एंड में।
ये किताब एक पोएटिक रीराइटिंग है। पोएटिक रीराइटिंग बोले तो बाइबल की जो ओरिजिनल बुक जेनेसिस है, वहाँ से इसकी स्टोरी ली गई है। ख़ास क्या है इसमें कि उस समय पर क्रिश्चियन स्टोरीज़ को जिस तरीके से सुनाया जाता था ना, आपने देखा होगा मॉरलिटी प्ले और मिस्ट्री प्लेस के अंदर क्रिश्चियन स्टोरीज़ को सुनाया जाता था, तो वो एक ट्रेडिशनल तरीके से होती थी ये सारी चीज़ें। इन्होंने काफ़ी नया तरीका अपनाया था, पोएट्री में हम लोग स्टोरी सुनाएंगे। दूसरा, इसको पढ़ने वाले सारे क्रिश्चियन रीडर्स थे जो बाइबल की कहानियों से फैमिलियर थे, तो रिलेट कर पा रहे थे उस टाइम के लोग इस कहानी से। लेकिन मिल्टन थे तो एक इंसान ही, सोचने वाली बात है ना। आपके दिमाग में एक सवाल आना चाहिए कि कितने हद तक इस इंसान ने, जिसने paradise lost को लिखा, खुद को ट्रेडिशनल टेक्स्ट से अलग रखा होगा, ट्रेडिशनल टेक्स्ट से खुद को कितना अलग रखा होगा और किस हद तक अपने खुद की पर्सनल फीलिंग्स और एक्सपीरियंसेस को इस पोएम में शामिल किया होगा। अब आप में से काफ़ी सारे लोग बोलेंगे, अरे यार तू पोएम पढ़ाना क्यों फालतू की बातें कर रहा है, क्या ये सब पढ़ना भी ज़रूरी है? दोस्तों, यहाँ पर पोएम तो चल ही रही है, लेकिन पोएम के साथ साथ उसका एनालिसिस चल रहा है जो आपको पता होना चाहिए, क्योंकि सेवनटीन्थ सेंचुरी जिस वक्त मिल्टन जी रहे थे ना, उस वक्त बहुत सारी पॉलिटिकल टेंशन्स चल रही थी इंग्लैंड में। चार्ल्स फर्स्ट को मार दिया गया, प्यूरिटन्स आ गए थे, फिर चार्ल्स सेकंड गद्दी पर आ गया था। इस पोएम को भले ही 1660 और 1665 के बीच में लिखा गया था। अब आप कहोगे लिखा तो इसको 1660 और 1665 के बीच में गया था, आप पॉलिटिकल टेंशन्स की बात कर रहे हो, वो तो काफ़ी पहले हो गई थी। लेकिन दोस्तों, इस बात के एविडेंस भी हमको मिलते हैं कि काफ़ी लंबे टाइम से इस पोएम को लिखने का प्लान मिल्टन ने पहले ही बना लिया था कि किसी बाइबल की स्टोरी पर एपिक लिखने की ट्राई कर रहे हैं। 1640s के टाइम पर उन्होंने आउटलाइन तो तैयार कर ली थी, उनके साथ वालों ने बताया था कि बुक सिक्स में जो पैसेजेस हैं, सिमिलर पैसेजेस उन्होंने पढ़वाए थे अपने साथी लोगों को। तो काफ़ी पहले से प्लानिंग चल रही थी इसको लिखने की। आपको पता होना चाहिए कि 1674 में मिल्टन के जो दोस्त थे ना, एंड्रयू मार्वल, उनकी पोएम 54 लाइंस, उनकी पोएम की 54 लाइंस ऐड की गई थी इसमें। और 1667 वाले एडिशन के अंदर मिल्टन ने अपना एक प्रोज नोट भी ऐड किया था जिसे the words कहा जाता है। ये तो मैंने आपको पहले भी बताया है, the words, इसके बारे में ध्यान रखना। इसको ऐड करने का रीज़न ये था कि जिस तरह मिल्टन ब्लैंक वर्ड्स का एक नए तरीके से यूज़ कर रहे थे ना, शायद उन्हें लगा कि उस वक्त के लोग उन्हें क्रिटिसाइज़ ना करें, इसलिए खुद को डिफेंड करने के लिए उन्होंने ये वर्ड्स ऐड किया था paradise lost में। आ, अब आप में से काफ़ी सारे लोगों को समझ में नहीं आया होगा कि मैं क्या बात कर रहा हूँ। देखो दोस्तों, paradise lost पहले जो लिखी गई थी, बाद में इसमें काफ़ी सारी चीज़ें ऐड की गई थी और उन्हीं चीज़ों में the words नाम का एक शॉर्ट प्रोज भी था जो मिल्टन ने ऐड किया था 1667 वाले एडिशन में। और वो इसलिए किया था क्योंकि मिल्टन को एक शायद मन में एक डर रहा होगा, क्योंकि paradise lost के आने से पहले जो ब्लैंक वर्ड्स थी ना, वो एक वेपन की तरह चलती थी राइटर्स के लिए, लेकिन सिर्फ प्लेज लिखने यानी ड्रामा लिखने के लिए इसका यूज़ किया जाता था। शेक्सपियर और मार्लो करते थे, आपको पता ही होगा, ड्रामा लिखने के लिए सूटेबल माना जाता था ब्लैंक वर्ड्स को। लेकिन वो कुछ अलग ट्राई कर रहे थे कि बिना राइम के हम कुछ ऐसा लिखेंगे जो पोएटिक भी होगा और ब्लैंक वर्ड्स में भी होगा। मतलब समझ रहे हो, अगर ब्लैंक वर्ड्स का यूज़ करोगे तो आप ड्रामा ही लिखोगे और अगर पोएट्री लिखोगे तो उसमें राइम चलेगी। लेकिन यहाँ पर मिल्टन बोलते हैं कि ना तो हम राइम चलाएंगे और ब्लैंक वर्ड्स में भी लिखेंगे और एक पोएट्री लिखेंगे, और वो होमर और वर्जिल के क्लासिकल एपिक्स के बराबर की रैंक का कुछ होगा। तो ये वर्ड्स लिखकर उन्होंने इस बात को साफ किया था, ठीक है, कि वो ब्लैंक वर्ड्स का इस तरीके से यूज़ करने जा रहे हैं। तो ये वर्ड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखना, क्योंकि इसमें मिल्टन दुनिया को बता रहे हैं कि इंग्लिश पोएट्री की हिस्ट्री में क्या चेंज होने जा रहा है जो मैं कर रहा हूँ। लाइसेंस मिल गया था आने वाले राइटर्स को कि जो लोग ड्रामा नहीं लिखते थे ना, जो राइटर्स ड्रामा नहीं लिखते थे, कि तुम ब्लैंक वर्ड्स का धड़ल्ले से यूज़ करो, ड्रामा लिखने वालों के बाप का हम्म, मतलब एकाधिकार थोड़ी है कि वही यूज़ करेंगे। ऐसा कहा जा सकता है कि मिल्टन अगर ऐसा ना करते तो आने वाले टाइम पे जेम्स थॉम्सन की the seasons, William Cooper की the task और वर्ड्सवर्थ की टिंटर्न एबे और प्रिल्यूड जैसी पोएम हमारे सामने जो आज दिखती है वैसी शायद ना होती। तो आपको समझ में आया होगा जो मैंने समझाने की कोशिश की है। अब बात करते हैं बुक फर्स्ट की। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, काफ़ी सारे यूनिवर्सिटी के सिलेबस में इसको डाला जाता है क्योंकि इसके अंदर इंपॉर्टेंट होने का एक ही रीज़न है, सैटन सैटन सैटन। हमें बुक वन की स्टार्टिंग की ट्वेंटी सिक्स लाइन के अंदर मिल्टन पोएम की थीम से इंट्रोड्यूस करवाते हैं कि इस पोएम का सब्जेक्ट क्या है, man's first disobedience, fruit of knowledge, forbidden tree, सारी चीज़ें हमें बुक फर्स्ट में इंट्रो में बताई जाती है। फिर 25 से 26 के अंदर हेवनली म्यूज़ को याद करते हैं, इनवाइट करते हैं कि आकर उनकी हेल्प करे, और जिस लाइन वो म्यूज़ को इनवाइट कर रहे हैं इसी लाइन के ज़रिए मिल्टन बताना चाह रहे हैं कि वो क्रिश्चियनिटी के अनडिस्प्यूटेड ट्रुथ्स को, ऐसी सच्चाइयाँ जिन पर कोई डिस्प्यूट नहीं है, उनको एक नए नज़रिए से दिखाने की कोशिश करेंगे।
इसके बाद लाइन 27 से 83 तक मिल्टन हमें सैटन और उसके डरावने ग्रुप से मिलवाते हैं। सैटन का डरावना ग्रुप, इनको अभी अभी नई नई बनाई हुई हेल में फेंका गया है और इस हेल को भी गॉड ने ही बनाया था, क्योंकि इन लोगों ने गॉड के खिलाफ एक विद्रोह कर दिया था। इसके बाद हमें बुक में जो कुछ भी मिलता है वो third person point of view से मिलता है और सैटन की इंपॉर्टेंट स्पीचेस, सैटन के इंपॉर्टेंट डायलॉग्स, बीएल्ज़ेबब के इंपॉर्टेंट डायलॉग्स हमें मिलते हैं। देखो, सबसे पहले ये जान लो कि इन सबको जो हेल में फेंका गया है, इसके बाद इन सब की आउटर अपीयरेंस चेंज हो गई है। पहले ये लोग एंजल हुआ करते थे, अब राक्षस जैसे दिखते हैं सारे के सारे। एक दूसरे की अपीयरेंस पे कमेंट करते हैं, जैसे कि सैटन को बीएल्ज़ेबब की अपीयरेंस अलग सी लगती है। हमें ध्यान रखना है सिर्फ बाहर से ये लोग चेंज हुए हैं, अंदर से वैसे के वैसे ही हैं। लाइन 241 से 264 तक हमें सैटन अपने दोस्त बीएल्ज़ेबब का मूड ठीक करते हुए नज़र आता है, कोशिश करता है अपने दोस्त का मूड ठीक करे। बोलता है what though the field be lost all is not lost. ऐसा लग रहा है जैसे कोई बड़ा मिलिट्री का ऑफिसर है, वो अपने बेड़े को यानी ट्रूप को जोश से भरने की कोशिश कर रहा है कि हार मत मानो, हम फिर से लड़ेंगे। दूसरी स्पीच में सैटन ये दिखाता है कि वो कितना ज़िद्दी है, हेल में तो क्या उसे कहीं भी पटक दो वो कंफर्टेबल ही रहेगा। तो विलियम एम्पसन जो कि एक क्रिटिक थे, उन्होंने ऐसा कहा था, ऐसा लगता है जैसे कोई हारा हुआ मिलिट्री का जनरल है, वो अपने ट्रूप को यानी बेड़े को संभालने की कोशिश कर रहा है अपनी बातों से। और जैसे ये डायलॉग्स बोल रहा है, जैसे ये स्पीच दे रहा है, उससे हमें अंदाज़ा लगता है कि उस टाइम की ऑडियंस पहले भी ऐसी स्पीच की आदत थी, उस टाइम की ऑडियंस को फैमिलियर थी। जैसे हेनरी फिफ्थ अपने बेड़े को इसी तरह से एड्रेस करते हैं, मार्क एंटनी, रिचर्ड थर्ड। तो मिल्टन ने अपने से पहले के टेक्स्ट पढ़े थे कि ऑडियंस को क्या पसंद आता है, तो उसी तरीके की ऐसी स्पीच डिज़ाइन की उन्होंने सैटन की, ताकि लोग भी उससे रिलेट कर सकें। Better to reign in hell than serve in heaven. लेकिन एक सवाल हमारे दिमाग में ये आना चाहिए कि कहीं ये सब लिखते हुए मिल्टन ये तो नहीं भूल गए कि मैं क्रिश्चियन एपिक लिखने जा रहा हूँ, तो क्या उसकी स्टार्टिंग सैटन की ऐसी हीरोइक प्रेजेंटेशन से करना ठीक रहेगा क्या? जब सैटन बोलता है कि गॉड के पास एक वेपन था, देखो हमें मिल्टन सैटन की साइड लेते हुए कैसे दिखाई देते हैं। सैटन अपने डायलॉग्स के थ्रू बोलता है कि गॉड के पास में एक वेपन था थंडर, जो काफ़ी नया था। अगर वो नहीं होता तो हम जीतते, ज़रूर जीतते। एक हारे हुए पॉलिटिशियन की तरह जो अपने जत्थे को संभाल रहा है, अपने फॉलोअर्स को संभाल रहा है, क्योंकि आगे जब उसे इलेक्शन लड़ना होगा तो उस इलेक्शन में उन्हीं लोगों का सपोर्ट चाहिए होगा। तो आगे की लड़ाई में सैटन को उन्हीं का सपोर्ट चाहिए, इसलिए वो थंडर का नाम लेता हुआ बोलता है कि थंडर एक नई टेक्नोलॉजी थी जिसका हमें पता नहीं था। तो अब फ्यूचर की जितनी भी लड़ाइयाँ होगी, हम ध्यान रखेंगे। भले ही गॉड ने हम लोगों को हेल में फेंक दिया, हमारी आउटवर्ड अपीयरेंस चेंज हो गई, लेकिन अंदर से मैं अब भी वैसा का वैसा ही हूँ। कुछ भी हो, मैं रिपेंट यानी पछतावा नहीं करूँगा और ख़ुद को चेंज तो बिल्कुल नहीं करूँगा। बॉडी की ट्रांसफॉर्मेशन हो गई थी इन सब की, मैंने आपको पहले भी बताया। वो कहीं भी खुद की आर्मी को मतलब इन शैतानों की आर्मी को, गॉड की आर्मी से कम नहीं आंकता, बिल्कुल कमतर नहीं आंकता कि हमारी लड़ाई थी ड्यूबियस बैटल मतलब एक ऐसी लड़ाई जिसमें पता नहीं था कि कौन जीतेगा, कौन हारेगा। ड्यूबियस बैटल बोलने का मतलब क्या है? वो खुद को कम नहीं आंक रहा है भगवान से कि हम लोगों की एक ऐसी लड़ाई थी जो ड्यूबियस बैटल थी। इससे अंदाज़ा लगता है कि खुद को गॉड के बराबर रख रहा है, कम नहीं आंक रहा। एक हारा हुआ मिलिट्री मैन जो हार मानने को तैयार ही नहीं है। ऐसे लग रहा है जैसे मिल्टन उसी की साइड में खड़े होकर बोल रहे हैं कि दुश्मन को, दुश्मन के शरीर को हराना हराना नहीं होता, बल्कि आत्मा को हराना ज़रूरी है और मेरी जो सोल है वो अनकॉन्कर्ड है, वो अभी हारी नहीं है। उम्मीद कर रहा हूँ यहाँ तक जो मैंने बुक वन का एनालिसिस किया है वो आपको पसंद आया होगा। चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर लिया तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा जो मैंने समझाने की कोशिश की है। चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।